तुम लोग ऑयलिंग कैसे करते हो यार? तुम लोग के बाल नहीं गिरते क्या? मेरे तो ऑयलिंग करते ही बाल बहने लग जाते हैं। मुझे तो ऑफिस जाना होता है, मैं तो ऑयलिंग कर ही नहीं सकती, चंपू बन के थोड़े ही ना ऑफिस जाएंगे। ऑयलिंग करके इतनी गर्मी लगती है, तुम लोग रहते कैसे हो यार? मैं तो नहीं रह सकती ऑयल लगा के भैया, बहुत गर्मी लगती है मुझे, तो गर्मी से ही हेयर फॉल हो जाएगा। आपकी इनमें से कोई एक एक्सक्यूज़ है? तो आज मैं आप लोगों के साथ एक नॉन ऑयली रेमेडी शेयर करने के लिए आई हूँ जिसमें ऑयल का इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन हेयर ग्रोथ तो निश्चित होगी, आई प्रॉमिस यू। अगर आप कोई रेमेडी में स्विच करना चाहते हैं, थोड़ा गैप लेना चाहते हैं, हेयर फास्टिंग कर रहे हैं, तो आई वुड सजेस्ट कि आप इसको प्रिपेयर करके कुछ समय के लिए ये सीरम अपने बालों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं to have the best hair growth for yourself. जी हाँ, ऑयल के बिना। Hello to all the wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, बहुत स्वस्थ है और बहुत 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 पॉजिटिव है। मैं अपने परिवार को ब्यूटीफुल पीपल क्यों कहती हूँ, क्या आप जानते हैं? बहुत सारे रीजन हैं। एक दो, जब भी मेरा कंटेंट कोई ले लेता है और अपने चैनल पर डाल देता है तो मेरी विजिलेंट ऑडियंस मुझे इमीडिएट बता देती है कि दीदी आपका ये वाला वीडियो वहां पर इस्तेमाल हो रहा है, और मैं अपने कंटेंट को प्रोटेक्ट कर पाती हूँ। Thank you so very much. अब आप बताइए, परिवार ही ऐसा करता है ना, इसीलिए मैं आपको माय ब्यूटीफुल पीपल कहती हूँ। मुझे हर प्लेटफॉर्म पर एक क्वेरी आ रही है, क्या ये आपके भाई हैं, क्या ये आपकी बहन है, क्या ये आपके फ्रेंड हैं। To all my beautiful people, मैं आप सभी को अपडेट करना चाहती हूँ, इस प्लेटफॉर्म पर I don't have anybody who is acquaintance, like जो मेरे कंटेंट से सिमिलर कंटेंट अपलोड कर रहे हो और मेरी नॉलेज में है। अगर आपको लगता है कि मेरा कंटेंट उनका कंटेंट काफ़ी सिमिलर है तो आई वुड सजेस्ट ध्यान से सुनिए, समझिए और अपने लिए बेस्ट डिसीजन लीजिए। देखिए, मैंने बहुत सारे कंटेंट देखे हैं जो कि exact similar titles, exact similar thumbnails, exact similar you know procedures आपके साथ शेयर कर रहे हैं, बट रीजनिंग बिल्कुल गलत है। So you really need to be very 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 vigilant. मैं आपके लिए कह रही हूँ, आप मुझ पर भी मत विश्वास कीजिए, आप किसी पर मत विश्वास कीजिए, अपने लिए आप खुद सशक्त बनिए और क्रॉस चेक करिए। Once you are absolutely sure कि ये चीज सही है, गो फॉर इट। मैं यहाँ पर जितनी भी चीजें आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, 90% of the content is out of my experience. मैंने उन्हें इस्तेमाल किया है, मैं उनके लिए बिल्कुल कॉन्फिडेंट हूँ और तभी आपके साथ शेयर करती हूँ with all the possible reasons around it. 10% content वो है जो मैं अपने सब्सक्राइबर्स को सजेस्ट करती हूँ कि क्योंकि आपका हेयर स्कैल्प ऐसा है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं और वो उनको गजब के रिजल्ट्स देते हैं, तो वो भी मैं यहाँ आपके साथ शेयर करती हूँ।
तो अब आप इत्मीनान से अपना जो भी आपके डाउट्स हैं उनको क्लैरिफाई कर सकते हैं। आशा करती हूँ मेरा ये क्लैरिफिकेशन आप लोगों को बहुत काम आएगा और आप अपने लिए बेस्ट डिसीजन लेंगे। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक ऐसा hair growth serum शेयर कर रही हूँ जिसके इस्तेमाल से आप बहुत खुश होने वाले हैं। टीनेजर्स भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, दादी नानी सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं and you can have the best hair growth. मुझे बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कि हम ऑयल के लिए कंफर्टेबल नहीं है, ऑयल लगाते हैं तो हमारी रूट सफोकेट हो जाती हैं, विच इज़ एब्सोल्युटली ट्रू, क्योंकि आपके हेयर फॉलिकल्स हेल्दी नहीं है, ताकतवर नहीं है, इसीलिए कोई भी हैवी एप्लीकेशन बालों को यूं गिरा सकता है, विच इज़ एब्सोल्युटली ट्रू। लेकिन इस तरह से जो बाल गिरते हैं वो ग्रेजुअली आपके फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग करते हैं और आफ्टर सम टाइम ये रेमेडीज आपको सूट करने लग जाती हैं। लेकिन बहुत सारे मेरे प्यारे से सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जो कि पैनिक कर जाते हैं, एक बार एप्लीकेशन किया, बाल गिरे और बस खत्म हो गया खेल, ये तो हमने क्या कर दिया। लेकिन बिलीव मी, पेशेंस बहुत बड़ी चीज़ है। यू हैव टू बी बहुत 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 पेशेंट और आराम से इस्तेमाल कीजिए। सब नेचुरल चीज़ें आप खाते हैं इन चीज़ों को, इनके लिए मत डरिए, डरिए उनके लिए जिनका you know लिखा होता है सल्फेट वल्फेट, बहुत सारे फॉर्मुलेशंस होते हैं जिनके बारे में हमें कुछ नहीं पता है कि कैसे बिहेव कर रहा है, तो उनसे डरेंगे तो बेहतर होगा। आपका ये non oily hair growth serum prepare करने के लिए सबसे पहले आपको लेना है एक पैन, जिसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली तीन कॉफ़ी मग जितना पानी, और इस पानी को आपको अच्छे से उबाल लेना है। जब पानी में एक उबाल आ जाए, अब आप रेडी हैं अपना इन्फ्यूजन तैयार करने के लिए, अपने नॉन ऑयली इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर इंट्रोड्यूस करने के लिए। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो आपको यहाँ पर लेना है वो है वन teaspoon of flax seeds, यानी कि अलसी के बीज। I need not say anything about it, बहुत सारी वीडियोस में मैं आपको बता चुकी हूँ कि अलसी के बीज यानी कि फ्लैक्स सीड्स बिल्कुल न्यूट्रल होते हैं। आपका स्कैल्प कैसा भी है, किसी भी परेशानी से क्यों ना जूझ रहा हो, ये इसको क्योर कर सकता है, हेल्प कर सकता है, सूद कर सकता है, सॉफ्टन कर सकता है, यू नो शाइनियर बना सकता है, and you can have the best of scalp for yourself. Second ingredient जो यहाँ पर आपको इंट्रोड्यूस करना है वो है one teaspoon of fenugreek seeds, यानी कि मेथी दाना। Do I need to say anything about it? मतलब ये आपके बालों को इतना न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। अगर आपके बालों में ऑलरेडी जुए हैं तो कोई मास्क नहीं लगाना है, क्योंकि जो भी आप न्यूट्रिशन अपने बालों को, अपने स्कैल्प को देंगे, वो न्यूट्रिशन जुओं को भी मिलेगा, इसलिए वो भी बढ़ेंगे। सो प्लीज ऐसी अगड़म शगड़म कुछ भी नहीं लगाना होता। You have to cure your problem first and then come to hair growth या जो भी आप चाहते हैं। तो आप इस सीरम को इस्तेमाल तब नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत न्यूट्रिटिव है, अगर आपको जुए हैं तो ठीक है। तो पहले जुओं को फिक्स कर लीजिए, फिर यहाँ पर आइए।
तीसरी चीज जो आपको इस्तेमाल करनी है वो है 1 टीस्पून ऑफ नाइजेला सीड्स, यानी कि कलौंजी के बीज। इसके बारे में भी मैं विस्तार में पूरे चैनल पर बोल चुकी हूँ कि ये कितना न्यूट्रिटिव है, ये सब कुछ फिक्स कर सकता है। आपको सोराइसिस है, आपको आप एलोपेशिया से जूझ रहे हैं, मतलब कितना भी सिवियर परेशानी आपके स्किन पर, आपके स्कैल्प पर, आपके बालों में क्यों ना हो, ये उसको फिक्स कर सकती है। चौथा और आखिरी इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको लेना है करी लीव। अगर ड्राइड हैं वो भी चलेगा, फ्रेश हैं तो दौड़ेगा। तो आपके पास जो अवेलेबल है आप वो ले सकते हैं। आप यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 10 से 12 पत्तियां ले सकते हैं अगर बड़ी हैं, अदरवाइज थोड़ी ज़्यादा ले लीजिए अगर छोटी-छोटी पत्तियां आपके पास है तो। अगर पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो 1 टीस्पून आप पाउडर ले सकते हैं करी लीव्स का। अच्छे से इसको मिला लीजिए। अगर आपके पास हिबिस्कस पाउडर है तो ये एड ऑन हो जाएगा और भी ज़्यादा न्यूट्रिटिव हो जाएगा और इतने शाइनियर आपके बाल हो जाएंगे। I would suggest कि अगर आप लेंस पर भी लगाने वाले हैं सीरम को तो आप हिबिस्कस इंट्रोड्यूस कीजिए, अदरवाइज बाकी चीज़ें भी पोटेंट हैं काफ़ी और वही संभाल लेंगी आपके स्कैल्प को। पर अगर लेंथ भी है तो हिबिस्कस का पाउडर भी डाल सकते हैं। डन। जब ये चीज़ें अच्छे से बॉईल हो जाएं, आप घड़ी देख लीजिए, अप्रॉक्सीमेटली 15 मिनट्स लगेंगे जेल में तब्दील होने के लिए, क्योंकि flax seeds जेल यहाँ पर हो रहा है जो कि इसको एक्चुअल में सीरम बनाएगा। जब ये अच्छे से जेल बन जाए, आप चेक कर सकते हैं तार बनने लगे, तब आप इसको गरम-गरम ही छान लेंगे। ठंडा होने का वेट मत कीजिएगा कि ठंडा हो जाएगा तब छानेंगे, क्योंकि तब छनेगा ही नहीं, जेल बन जाएगा, काफ़ी स्टिफ हो जाएगा। तो गरम-गरम छानने के बाद आप इसको अच्छे से रहने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो किसी पंप वाली बॉटल में आप डाल लीजिए। पंप इसलिए मैं हमेशा आपको कहती हूँ क्योंकि आपका जो जेल आपने बनाया है वो सेफ रहेगा, सुरक्षित रहेगा, वरना डब्बी में रखेंगे तो बार-बार टच होगा and that would not be very hygienic. तो आप पंप बॉटल में स्टोर कीजिए, लीजिए, और हर बार अगले दिन शैम्पू करना है ना, तो उससे पहले, मतलब पिछले दिन, अगले से पिछले वाले दिन में आप रात को इस सीरम को अपने बालों में जैसे ऑयलिंग करते हैं बस वैसे ही सीरम को अपने जड़ों पे लगा लीजिए, बालों को बांध दीजिए, सो जाइए। अगले दिन उठिए और शैम्पू कर लीजिए जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई ज़्यादा चेंजेस की आवश्यकता नहीं है। एंड you would see कि आपके बाल अगर, अगर ऑयल से परेशान होते हैं, मतलब सिवियर परेशानी है ऑयलिंग से आपको, तो ये आपको गजब के रिजल्ट्स देंगे and you are going to be really happy.
ये जो बचे हुए इंग्रेडिएंट्स हैं इनको वेस्ट करने की गुस्ताखी आप नहीं करना चाहेंगे। इनको आप ग्राइंड कर सकते हैं और हेयर मास्क बना सकते हैं। अगर अभी आपको ट्राई नहीं करना है तो आप इसको ग्राइंड करके रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर दीजिए और समटाइम्स लेटर वीक में कभी भी जब आपके पास टाइम है तब आप इस मास्क का एप्लीकेशन अपने बालों के लिए कर सकते हैं और बेहतरीन रिजल्ट्स पा सकते हैं।
फ्रिज आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। अगर आपके बालों में मास्क, सीरम, जेल्स, इनके एप्लीकेशन से फ्रिज आता है, इसका मतलब आपके बालों को ऑयल चाहिए जो आप नहीं देते हैं। बट एनीवेज, ये उन लोगों के लिए है जिनको हेयर फॉल हो जाता है ऑयलिंग करने से। तो आप ऑयलिंग का सब्सटीट्यूट ये सीरम बनाइए और इसको एज ऑयल अपने रूट्स पे लगा लीजिए। डन। अगर फ्रिज आने लगा है इसका मतलब ऑयलिंग करनी है, पर रूट्स पे तो कर नहीं सकते, हेयर फॉल हो जाता है, तो लेंथ पे ऑयलिंग कर लीजिए, नो परेशानी, क्योंकि फ्रिज जो आ रहा है वो आपकी लेंथ परेशान हो रही है ना। तो आप यहाँ पर आराम से, जिसको फ्रिज आता है ना, I challenge you, garlic oil बनाइए, गार्लिक लहसुन का तेल, कोकोनट ऑयल में गार्लिक इन्फ्यूज कर लीजिए और सिर्फ लेंथ पे लगाइए। स्ट्रेटनिंग भूल जाएंगे आप, बिल्कुल भूल जाएंगे। इतनी कमाल की होती है गार्लिक ऑयल फ्रिज को शांत करने के लिए। तो ट्राई करके देख सकते हैं and you would be surprised. और जब रिजल्ट मिले ना तो प्लीज़ वापस आके बताया कीजिए, it's very important for the entire family. सब आपके कमेंट रीड करते हैं। जी हाँ, बहुत सारे हैं ना, मुझे पता है बहुत सारी जनता ऐसी है जो पहले नीचे आती है देखने के लिए किसको रिजल्ट मिला है, क्या हुआ है, and then they see the video. So please, it is very helpful अगर आप नीचे लिखेंगे तो। तो इस सीरम को आपको हेयर ऑयलिंग की तरह ही यूज़ करना है। ये हेयर ऑयलिंग का सब्सटीट्यूट है, ये आपको उतना ही पोषण दे रहा है, आपके बाल उतने ही हैवी हो रहे हैं, आपको डेंसिटी मिलेगी क्योंकि हेयर फॉल रुक जाएगा, fenugreek का इस्तेमाल हो रहा है। आपके बालों में कोई भी स्कैल्प पे परेशानी है वो फिक्स हो रही है क्योंकि कलौंजी इस्तेमाल हो रहा है। फ्लैक्स सीड्स बिल्कुल न्यूट्रल होता है तो आपके बालों को शांत करता है कि अरे कोई परेशानी नहीं है, रिलैक्स रिलैक्स, राइट। और करी पत्ता तो आप जानते ही हैं, इट इज़ मैजिक, सब कुछ है वो आपके फॉलिकल्स के लिए। सो अपने फॉलिकल्स को ये मैजिक भी इंट्रोड्यूस करवाइए, उनके साथ यू नो ये छोटा सा सीरम शेयर कीजिए। आई एम प्रिटी श्योर अगर ऑयलिंग से आप परेशान हैं तो ये आपको हेल्प करेगा, बार बार बोल दिया। Anyways, I hope you got the gist कि कैसे इसको रेडी करना है, कैसे यूज करना है, and have the best of results for yourself. मैं आपको बता चुकी हूँ, टीनेजर्स यूज कर सकते हैं, जेंट्स इस्तेमाल कर सकते हैं, बच्चे, सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो इसको थोड़ा सा डिफिकल्ट बनाती है एप्लीकेशन के लिए। बहुत ही जेंटल है, छोटे बच्चों पे भी लगा सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। And you are going to have amazing results for yourself. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए preity prerna के चैनल से जुड़े रहिए, सभी वीडियोस को एंजॉय कीजिए, जाकर देखिए कौन सी वाली आपने नहीं देखी है और वहाँ आके मुझे बताइए कि आप इस वीडियो के बाद वहाँ गए थे। I love you all, I will see you in the next one. Take care.